नमस्का दोस्तों वीडियो आपका स्वागत है साउमी ने आज इंडिया में अपनी सबसे तेज चार्ज होने वाली स्मार्टफोन साउमी 11 हाइपर चार्ज 5G को लांच किया है जो की 120 वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है और मातर 15 मिनट में 100% तक अपने स्मार्टफोन को चार्ज भी कर देती है इसमें कम्परीन ने दो मोडल के साथ लांच किया है जिसमें साउमी 11 आई और साउमी 11 आई हाइपर चार्ज 5G सामिल है दो मोडल से इसमें सामिल है और इसकी बैटी इतना तेस चार्ज कैसे होती है तो इसमें कम्परीन बता है इसमें डूवल सेल बैटरी दी गई है जो कि डूवल चार्ज फर्म के साथ एक कस्टम साकिट की मदद से चार्ज होती है और इस figure में आप देख सकते हैं कैसे hyper charge work करता है तो इसके specifications की बात करें तो इसमें आपको total 4 color option मिल जाएगा जिसमें कमो green, stealth black, purple mist और pearl white सामिल है तो इसमें 2 display दी गए है 6.67 inch का full HD plus emoled screen मिल जाएगी जो की 120Hz refresh rate के साथ दी गई है और ये Corning Gorilla Glass 5 protection के साथ मिलेगी और IP53 rating भी है camera इसके rear में 108 megapixel की triple camera setup दिया गया है जिसमें 108 megapixel की main camera, 8 megapixel की ultra audio angle lens और 2 megapixel का micro lens दिया गया है तो इसके rear camera से 4K तक 30fps पे recording हो सकती है तो इसके front में 16 megapixel की selfie camera दी गई है तो इस बैटरी की बात करें तो आपको 11i में और 11i hyper charge दोनों में अलग अलग बैटरी देखनेक मिल जाएगी तो Xiaomi 11i में 5,160 mAh की बैटरी दी गई है जो की 67W fast charging को support करेगा और box में आपको 67W का turbo charger मिलेगा लेकिन वह अगर आप Xiaomi 11 hyper charge वाला variant लेंगे तो इसमें आपको 4500 mAh की बैटरी मिलेगी जो की 120W hyper charging को support करेगी और box में आपको 120W का turbo fast charger भी दिया जाएगा तो इसकी 120W fast charging है इसके मदद से 15 मिनिट में यानि की 15 मिनिट में टोटल 100% तके fully charge हो जाएगी तो इसमें dual symmetrical speakers लगे हुए है Dolby का audio support मिल जाता है 3.5 mm का headphone jack दिया गया है IR blaster मिल जाता है Bluetooth 5.2 का support दिया गया है side mount fingerprint sensor भी दिया गया है तो इस इसमें आपको दो तरीके के storage मिल जाएगा जिसमें 6GB RAM प्लस 2GB virtual RAM दिया गया है और 128GB storage से जाता आती है तो इस 8GB RAM प्लस 3GB virtual RAM दिया गया है और 128GB storage मिल जाती है तो अभी weight की अगर बात करें Xiaomi 11i का weight 204 gram तक है Hyper charge variant के साथ 207 gram तक इसका weight है प्रोसेसर इसमें दोनों में आपको Media Deck Dimensity 925GB मिल जाएगा OSS में Android 12 दिया गया है तो अगर price की बात करें Xiaomi 11i और Xiaomi 11i Hyper charge के price में केवल 2,000 का फर्क देखने को मिल रहा है तो Xiaomi 11i का प्राइस है 6GB RAM प्लस 1,28GB storage साथ जो की 67W फास्षाग के साथ मिलेगी 24,999 रूपीस तक price है तो 8GB RAM प्लस 1,28GB storage साथ 26,999 रूपीस तक इसकी price है और flip card अपगेट के थूँ आपको इसके price के केवल 70% तक प्राइस में आपको ये flip card अपगेट के थूँ मिल जागा तो ये hyper charge variant के अगर बात करें तो इसका 6GB RAM प्लस 1,28GB storage साथ प्राइस 46,999 रूपीस तक है तो ये 8GB RAM प्लस 1,28GB storage साथ 28,999 रूपीस तक इसकी price है इसके लाबा अगर आप साउमी का 120W का fast charging करना चाते है तो आपको केबल adapter प्लस केबल के साथ 3,999 रूपीस तक के price में मिल जाएगी और साउमी की ये सबसे fast charging वाली smartphone को आप purchase करना चाते है तो आप 12 जन्वरी से इसको purchase कर पाएंगे तो आपको पता चल गया कि साउमी 11i में दो मॉडल सामिल है जिसमें साउमी 11i और साउमी 11 hyper charge 5G सामिल है दोनों 5G स्मार्टफोन है केबले इनके बैटरी में और fast charging जो की box में दिया जाएगा उसमें आपको डिफरेंस देखनीक मिल जाएगा और इसके price में 2000 का फर्ग दिखनीक मिल जा रहा है तो उमिद कर दो वीडियो में आपको सारी बात अच्छे समझ में आयोगी अगर कोई बात आपको नहीं समझ में एट कमेंट करके पूछ सकते हैं इस वीडियो में फ्राल इतना ही उमिद कर दो वीडियो आपको अच्छी लगए तो इस वीडियो को लाइक सेरी जरू कर दे चैनल पहली विए रांचेंग को सब्सक्राब जरू कर लिजेगा थैंके फैंस थैंक्स पर वाचिंग